हेलो दोस्तों, आप सबों का स्वागत है डी एजुकेशंस के यूट्यूब चैनल्स पे। मैं आप सबों का दोस्त धनजी। आज फिर से हम लोग जुड़ चुके हैं एक नए सेशन के साथ और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं मापक और यंत्र, मतलब कि जो मापक यंत्र हैं, मापक यंत्र से कौन कौन से क्वेश्चंस बने हैं इसको देखेंगे कि मापक और यंत्र जो है, मापक यंत्र से कौन कौन से क्वेश्चंस बने हैं जो कि आपके railway में पूछे गए हैं यहाँ से। तो जितने भी क्वेश्चन यहाँ से बने हैं सारे के सारे क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे कि कौन कौन से क्वेश्चंस और कैसे कैसे क्वेश्चंस railway ने पूछा है, कैसे कैसे क्वेश्चंस आपके railway ने और पूछे गए हैं आपके जेई में, ntpc में, group d में, ये सारे के सारे, ताकि आपको आने वाले जो group d के एग्जाम है उसमें आपको बेनिफिट्स हो सके। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। आपको बताना है कि कौन से यंत्र के द्वारा, किस यंत्र के द्वारा, आपको बताना है कि कौन सा यंत्र है जिसके द्वारा, कौन सा यंत्र समुद्री स्तर से ऊपर के वस्तु को देखने के लिए पनडुब्बी में प्रयोग किया जाता है। तो पेरिस्कोप, किसको? पेरिस्कोप। पायरोमीटर से उच्च ताप को मापा जाता है, उच्च ताप को मापने के लिए, ठीक है। ओडोमीटर से पहिए द्वारा चली गई दूरी को, पहिए द्वारा चली गई दूरी को ओडोमीटर से मापते हैं, ठीक है। तो यह सारे के सारे आपके हैं। अब रहा बात की एपिडोस्कोप क्या होता है। एपिडोस्कोप को प्रयोग से चित्रों को पर्दा पर प्रक्षेपित किया जाता है प्रोजेक्शंस के लिए। तो याद रखिएगा कि एपिडोस्कोप से जो होता है, जो चित्र होता है, छोटे छोटे जो चित्र होता है, छोटे छोटे चित्र को पर्दे पर प्राप्त किया जाता है एपिडोस्कोप के माध्यम से। यानी कि प्रोजेक्शंस के रूप में छोटे छोटे चित्रों को दिखाने के लिए हम प्रयोग करते हैं पायरोमीटर से उच्च ताप को मापने के लिए। वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए हमें किस प्रकार के उपकरण का प्रयोग करते हैं? तो आपको पता है लैक्टोमीटर दूध की शुद्धता मापने के लिए, थर्मोमीटर से तापमान मापते हैं, बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए, यह है वायुमंडलीय। जबकि मल्टीमीटर जो होता है यह विभिन्न प्रकार के विद्युत जो है, विभिन्न प्रकार के जो विद्युत की क्रियाएं होती हैं, जैसे कि विभिन्न प्रकार के जो विद्युत उपकरण होते हैं, जैसे कि रेजिस्टेंस भी मापता है, प्रतिरोध भी मापता है, तो यह मल्टीमीटर विद्युत धारा से संबंधित है। यानी कि मल्टीमीटर जैसे कि सब कुछ को मापने के लिए प्रयोग करता है, देखता है टीबीसीडी जो बनाता है ना, वह रखा होता है, वह होता है मल्टीमीटर। अगला, सूर्य को देखने के लिए हमें किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? सनमीटर का, स्ट्रेबोस्कोप का, हेलियोस्कोप का या टेलीस्कोप का? तो स्ट्रेबोस्कोप तो यह तो सबको पता है कि स्ट्रेबोस्कोप पहिए के घूर्णन गति को मापने के लिए, पहिए को आवर्धित जो घूर्णन गति होती है उसको मापने के लिए। अब रहा बात कि जो सूर्य को देखने के लिए हमें किस प्रकार का प्रयोग करते हैं, तो सूर्य को देखने के लिए हमें हेलियोस्कोप का प्रयोग करते हैं। सूर्य को देखने के लिए हम क्या करते हैं, सूर्य को देखने के लिए हमें किस यंत्र का प्रयोग करते हैं, उसको हम हेलियोस्कोप का प्रयोग करते हैं।
तो याद रखिएगा सूर्य को देखने के लिए किस प्रकार का, हेलियोस्कोप का। जबकि टेलीस्कोप को दूर के वस्तु को देखने के लिए, दूर के वस्तु को देखने के लिए, दूर के वस्तु को देखने के लिए जो है आपको टेलीस्कोप का, मतलब टेलीस्कोप एक क्या है, दूरबीन होता है। टेलीस्कोप क्या होता है, एक दूरबीन होता है जिससे क्या कि हम देखते हैं। सन मीटर कुछ नहीं होता है। आगे विभवांतर को मापने के लिए किस प्रकार के उपकरण का प्रयोग किया जाता है? विद्युत धारा को मापने के लिए अमीटर का, विद्युत धारा को मापने के लिए, विद्युत धारा को मापने के लिए अमीटर का। विभवांतर को मापने के लिए हम किसका, विभवांतर को मापने के लिए किस प्रकार का उपकरण का प्रयोग करता है, बताइए बताइए। तो वोल्ट मीटर का। किसका? विभवांतर को मापने के लिए वोल्ट मीटर का प्रयोग किया जाता है। गैल्वेनोमीटर से किसी विद्युत परिपथ में, गैल्वेनोमीटर से क्या होता है, अति निम्न प्रतिरोध जो होता है, प्रतिरोध बोल रहे हैं, तो जो गैल्वेनोमीटर होता है ये आपके विद्युत परिपथ में, क्या, जो विद्युत परिपथ में, विद्युत परिपथ में प्रवाह को, मतलब कि विद्युत परिपथ में धारा के प्रवाह को पता लगाता है। धारा के की प्रवाह को पता कौन लगाता है, तो मतलब कि कोई विद्युत परिपथ है उसमें धारा प्रवाहित हो रहा है, इसको पता लगाने के लिए हम गैल्वेनोमीटर का प्रयोग करते हैं। अगला, सर्किट में बिजली के प्रवाह को पता लगाने के लिए हमें निम्नलिखित में से किसका उपकरण का प्रयोग करते हैं? देखिए आगे यही क्वेश्चन कि कोई सर्किट है या विद्युत परिपथ है, उसमें धारा के प्रवाह को पता लगाने के लिए, यानी बिजली के प्रवाह को पता लगाने के किसके लिए, तो बैरोमीटर तो यह वायुमंडलीय दाब है। गैल्वेनोमीटर से, तो गैल्वेनोमीटर इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। एनीमोमीटर, लैक्टोमीटर तभी बता है दूध की शुद्धता को मापने के लिए, दूध के घनत्व को मापने के लिए। एनीमोमीटर से क्या मापते हैं, एनीमोमीटर से, तो यह एनीमोमीटर से वायु के जो प्रवाह होता है, जो वायु का प्रवाह होता है, वायु के प्रवाह को, जबकि गैसों के प्रवाह को हम मैनोमीटर से मापते हैं। तो वायु का जो प्रवाह होता है उसको मापते हैं। अगला, एक सॉफ्ट आवर्तन गति को निर्धारित करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? एक सॉफ्ट के आवर्तन गति को, मतलब कि एक बोल रहा है ना कि जो सॉफ्ट ना देखते हैं, क्या बोला जाता है जिसको धुर्रा बोलते हैं आप लोग, तो स्पीडोमीटर का, टेकोमीटर का, क्रोनोमीटर का या एनीमोमीटर का। तो एनीमोमीटर का है तो वायु से, वायु के वेग को मापने के लिए। क्रोनोमीटर से यह क्या करता है कि क्रोनोमीटर जो होता है समय को पता लगाने के लिए, जो समुद्री जहाज पे होते हैं वह क्रोनोमीटर से क्या करते हैं, अपना समय का पता लगाते हैं। टेकोमीटर से यह पहिए द्वारा चली गई दूरी को मापने के लिए, तो यह था आपका सॉफ्ट। बताइए एक सॉफ्ट जो है आवर्तन किसको मापता है? तो ठीक है, तो यह स्पीडोमीटर तो आपके तत्क्षणिक चाल को बताता है, तत्क्षणिक चाल को मापने के लिए स्पीडोमीटर का, जबकि आवर्तित रूप से टेकोमीटर पहिए के द्वारा चली गई दूरी को मापने के लिए, पहिए द्वारा चली गई दूरी। सॉफ्ट होता है, जैसे सॉफ्ट क्या होता है, जैसे कि आप लोग देखें हैं जिसको धुर्रा बोलते हैं, जो सॉफ्ट मतलब ना कि आपका जो पहिया नहीं चलता है, पहिया में जो धुर्रा लगता है, धुर्रा उसी को कहते हैं। तो सॉफ्ट का आवर्तन क्या होता है? तो टोकोमीटर होता है, स्पीडोमीटर तो तत्क्षणिक चाल होता है। विभव मापी यानी कि पोटेंशियोमीटर मूलतः एक क्या है? मापन का उपकरण है, अंशांकन है, संयोजक उपकरण है या संकेतक है। आपको बताना है कि जो विभव मापी होता है जिसको कि पोटेंशियोमीटर कहते हैं, क्या होता है? एक मापन उपकरण है, एक अंश आंकन है, संयोजक उपकरण है या संकेतक है। विभव मापी क्या होता है? तो विभव मापी जो है एक प्रकार का आपका मापन यंत्र होता है। विभव मापी क्या होता है? एक मापक यंत्र होता है। यह न केवल विभवांतर को मापने के लिए उपयोगी होता है, बल्कि इसकी सहायता से जो अज्ञात प्रतिरोध तथा विद्युत धारा को भी मापते हैं। विभव मापी जो होता है विभवांतर को ही नहीं बल्कि यह क्या करता है आपके किसको, अज्ञात जो प्रतिरोध होते हैं, अज्ञात प्रतिरोध को और धारा को भी मापता है, अज्ञात प्रतिरोध और धारा को। तो विभव मापी पूछा था कि क्या होता है, एक मानक उपकरण होता है। क्या होता है? मानक उपकरण होता है। अगला, इनमें से किस उपकरण का उपयोग विद्युत धारा को मापने के लिए किया जाता है? तो सबको पता है विद्युत धारा को मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, ओम मीटर का, ए मीटर का, तो कहेंगे कि ए मीटर का होता है। ठीक है। अगला, ए मीटर क्या है? आपको अगला है कि ए मीटर क्या है, एक परिपथ में श्रेणी में संयोजित किया जाता है या क्या है में निम्न विद्युतिक प्रतिरोध होना चाहिए, कम विद्युत खींचता है या उपरोक्त सभी। ए मीटर क्या होता है? ए मीटर के बारे में बताना है कि इसको परिपथ के श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है और यह निम्न विद्युत प्रतिरोध होना चाहिए और यह कम विद्युत खींचता है या उपरोक्त सभी। तो आई मीटर जो है, आई मीटर को हम श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं और यह निम्न प्रतिरोध होना चाहिए। इसे का आई मीटर का जो होता है निम्न प्रतिरोध होना चाहिए, जबकि वोल्ट मीटर का उच्च प्रतिरोध होता है। वोल्ट मीटर का उच्च प्रतिरोध जबकि एमीटर का निम्न प्रतिरोध, और यह कम विद्युत भी खींचता है। तो यह तीनों के तीनों बात होते हैं, तो यह सारे के सारे क्या है, सत्य है। एमीटर को श्रेणी क्रम में खींचा लगाया जाता है और यह श्रेणी क्रम में संयोजित, इसका प्रतिरोध निम्न होता है और कम विद्युत भी खींचता है। अगला, किसको मापने के लिए स्टलाइगोमीटर उपयोग किया जाता है। किसको मापने के लिए हम स्टलाइगोमीटर का उपयोग होता है? शुद्ध की दुग्धता को, अपवर्तन सूचकांक को, पृष्ठ तनाव को या प्रकाशीय क्रियाकलापों को? बताइए। स्टलाइगोमीटर किसको मापने के लिए? तो जो स्टलाइगोमीटर होता है ये आपके पृष्ठ तनाव को मापने के लिए किया जाता है। तो याद रखिएगा कि स्टलाइगोमीटर किसको मापने के लिए? तो इसको मापने के लिए किया जाता है। अगला, ओडोमीटर एक ऐसा उपकरण है जिसके उपयोग गाड़ियों में किसको मापने के लिए किया जाता है? तो ओडोमीटर है तो पहिए के द्वारा तय की गई दूरी को मापने के लिए हम ओडोमीटर का, जबकि गति को मापने के लिए हम स्पीडोमीटर का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो ओडोमीटर से हम क्या मापते हैं? तो उसके द्वारा चली गई दूरी को मापा जाता है, जबकि गति के लिए कहेगा तो स्पीडोमीटर का प्रयोग करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्रवाही मापन उपकरण है जो एक क्षेत्र, मतलब एक क्षेत्र मीटर है? बताइए कौन सा एक प्रवाही का मापन उपकरण है जो एक क्षेत्रीय मीटर यानी एरिया मीटर होता है? वेंचुरी मीटर, पिटोट या रोटेरा या तापते पनवर्त। आपको पता है कि वेंचुरी मीटर जो है नली में प्रवाह के, ठीक ना, सॉरी यहाँ का क्या है, यहाँ पे प्रवाही मापन उपकरण है जो एक क्षेत्र मीटर में, सॉरी यह तो वेंचुरी मीटर जो होता है आपके नली में पानी के प्रवाहों को मापने के लिए, पानी के प्रवाहों को मापने के लिए वेंचुरी मीटर का। जबकि पिटोट ट्यूब जो होता है, पिटोट ट्यूब जो होता है यह एक प्रवाही मापन उपकरण होता है जो एक क्षेत्र मीटर को मापता है। पिटोट मीटर क्या होता है? तो यह एक प्रवाही मापन उपकरण है जो आपके क्षेत्र मीटर यानी एरिया मीटर को मापता है। तो पिटोट मीटर से हम क्या मापते हैं? तो पिटोट मीटर नली द्वारा खुली चैनल के द्रव के प्रवाह की गति को मापने के लिए किया जाता है। जबकि वेंचुरी मीटर जो है किसी पाइप में बहते हुए द्रव के, किसी पाइप में बहते हुए द्रव के किसी भी बिंदु से द्रव के प्रवाह की जो दर होती है या विसर्जन जो नलिका से आता है कि नलिका से विसर्जन की जो दर को कौन मापता है? तो वेंचुरी मीटर। जबकि प्रवाह को मापन एक क्षेत्र का मीटर जो होगा यह प्रति मीटर पे काम करता है और यह क्षेत्र पे कार्य करता है पिटोट मीटर। क्या होता है? पिटोट मीटर। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पे आपको एक लिखवा देते हैं, थोड़ा सा याद रख लीजिएगा, एक आपको करके लिखवा देते हैं नाम इसका अलग अलग करके। तो देखिए आपसे कहे ना कि वेंचुरी मीटर, क्या वेंचुरी मीटर, ठीक है। वेंचुरी मीटर क्या होता है कि किसी पाइप से बहते हुए द्रव के किसी भी बिंदु से द्रव के प्रवाह के मात्रा को बताता है। मतलब कि आप पाइप से किसी, यहाँ पे लिख लीजिएगा वेंचुरी मीटर क्या है, तो किसी पाइप से बहते हुए द्रव के किसी भी बिंदु से, क्या किसी भी बिंदु से, किसी भी बिंदु से द्रव के प्रवाह का जो, मतलब कि द्रव के प्रवाह का जो दर होता है, द्रव के जो प्रवाह का दर होता है उसको हम वेंचुरी मीटर से मापते हैं। जबकि जो पिटॉट होता है, पिटॉट जो मीटर होता है, पिटॉट नली जो होता है, पिटॉट नली के द्वारा खुली चैनल में द्रव के प्रवाह के गति को मापता है, या द्रव के खुली नली में द्रव के प्रवाह के गति को मापता है, द्रव के प्रवाह के गति को मापता है। जबकि रोटोमीटर जो होता है, रोटोमीटर जो होता है, रोटोमीटर या विसर्जन, मतलब कि विसर्जन को मापता है, कोई कितना विसर्जन हो रहा है उसको मापने के लिए। तो कहेगा कि नली में विसर्जन के मापने के लिए हम रोटोमीटर का प्रयोग करते हैं। जबकि तप्त तार एनीमोमीटर का प्रयोग वायु या गैस के वेग को मापते हैं। तप्त तार या इसी को अनेप्टोमीटर कहते हैं, तप्त तार या इसी को एनीमोमीटर कहते हैं, जो कि वायु या गैस के मापन के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला, टेकोमीटर किसको मापने के लिए किया जाता है? मिश्र धातु के संगठन के, द्रव के प्रवाह के दर को, द्रव के प्रवाह को दर को, या तापन को, या गतिपालक चक्र के घूर्णन को। तो गतिपालक चक्र जो फ्लाई व्हील गुणात्मक होता है उसको हम टेकोमीटर से, तापमान को हम किससे, थर्मामीटर से ना, और द्रव के प्रवाह को तो अभी बताएं कि जो द्रव के मात्रा के दर को विसर्जन के माप के लिए हम रोटोमीटर के, जबकि द्रव के किसी भी मात्रा के लिए एक से जाएगा वेंचुरीमीटर, तो द्रव के प्रवाह से आता है रोटोमीटर, रोटोमीटर, पिटोट मीटर, और क्या होता है एक आता है आपका वेंचुरीमीटर। तो आप ऑप्शन में जो देखिए उसको उस अनुसार से मारिएगा। टोकोमीटर का प्रयोग किसके लिए होता है? तो चक्कर प्रति मीटर यानी आरपीएम के लिए, टॉर्क के लिए, घूर्णन गतिज ऊर्जा के लिए या दूरी के लिए। तो टोकोमीटर तो घूर्णित आवर्तित गति के लिए होता है। तो मतलब कि टोकोमीटर क्या होता है कि आपके प्रति सेकंड जितना चक्कर लगाता है, जिसको कि हम शॉर्ट में तो मतलब कि ना कि कोई चक्का, जो चक्का फ्लाई ओवर घूमता है ना, चक्कर प्रति मिनट जिसे आरपीएम कहा जाता है, आरपीएम को कोई चक्का कितना प्रति मिनट घूम रहा है, मतलब जो कोई चक्का जब नाचेगा गोल में तो उसको मापने के लिए हम टोकोमीटर का प्रयोग करते हैं और टोकोमीटर को चक्कर प्रति मिनट से करते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा तो भाई लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। मल्टीमीटर में होता है, मल्टीमीटर से क्या मापते हैं? करंट और ओम मीटर, वोल्ट मीटर और ohm meter, volt meter, current meter, volt meter, current meter और ओम मीटर। मेरे भाई मल्टीमीटर से सब कुछ मापते हैं, वोल्ट मीटर, करंट मीटर और ओम मीटर सबके सब आपको मापता है। मल्टीमीटर जो है आपका धारा भी मापता है, धारा भी मापता है, वोल्ट भी मापता है, प्रतिरोध भी मापता है और निरंतरता जिसे कि कनेक्टिविटी भी मापता है। तो यह धारा भी मापता है, वोल्ट भी मापता है और प्रतिरोध भी मापता है। तो मल्टीमीटर सबको मापता है, वोल्ट मीटर को भी, करंट को भी और ओम मीटर को भी, सबका सब मापता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रिएक्टर पैमाने के बारे में क्या गलत है? रिएक्टर पैमाने के बताना है कि रिएक्टर पैमाने का क्या गलत है। 1935 में चार्ल्स रिएक्टर और गुटेनबर्ग के द्वारा यह विकसित किया गया था। यह लघुगणकीय माप है, मतलब कि यह लॉग पे चलता है और इसे भूकंप के उपयोग द्वारा, मतलब कि इसके भूकंपी मापी के उपयोग के द्वारा नापा जा सकता है। रिएक्टर पैमाने पर 8 से 9 के तीव्र अर्थात हल्का भूकंप होगा और कहा कि क्या रिएक्टर पैमाने पर 8 से 9 होगा तो इसको हल्का भूकंप कहेंगे। कौन सा कथन गलत है? तो आप बताइए कि जब 8 से 9 अगर भूकंप आ जाएगा तो आपका तो यह नशा फाड़ देगा, तो यह गलत है। 8 से 9 पर यह तीव्रता का अर्थ है कि वो हल्का भूकंप नहीं, बहुत ज़्यादा भूकंप हो जाता है, बहुत ज़्यादा भूकंप हो जाता है। यह बात गलत थी, हल्का नहीं होना चाहिए, यहाँ पे ज़्यादा होना चाहिए। ये बात सत्य है कि 1935 में रिएक्टर और गुटेनबर्ग के द्वारा खोजा गया था। यह लॉग पर चलता है, यह भी बात सत्य है। इसका मान जो होता है लॉग पे चलता है और यह भूकंपीय उपयोग द्वारा मापा जा सकता है। यह तीनों के तीनों सत्य थे। यहाँ पे कम कहाँ था जबकि बहुत होना चाहिए, अब क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, गलत कथन चुनना था। तरल पदार्थ के घनत्व को मापने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तरल पदार्थ के घनत्व मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? आर्द्रता को, हेपिसोमीटर को, हाइड्रोमीटर को या फैदोमीटर से? फैदोमीटर से हम गहराई मापते हैं। अपेक्षित आर्द्रता को, आर्द्रतापमापी को अपेक्षित आर्द्रता को मापने के लिए, अपेक्षित आर्द्रता को या अपेक्षित आर्द्रता को मापने के लिए हम हाइड्रोमीटर को प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? तो हाइड्रोमीटर का।
सॉरी अपेक्षित आर्द्रता को हाइग्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। जबकि तरल पदार्थ के घनत्व को मापने के लिए हम हाइड्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। तो तरल पदार्थ को मापने के लिए किस प्रकार का यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो हम हाइड्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। हिप्सोमीटर का है कि हिप्सोमीटर का उपयोग कहाँ करते हैं? तो समुद्र तल से ऊंचाई ज्ञात करने के लिए हिप्सोमीटर का उपयोग करते हैं हम लोग, समुद्र तल से ऊंचाई को मापने के लिए। किसको मापने के लिए? ऊंचाई को मापने के लिए करते हैं। तो समुद्र तल से ऊंचाई को मापने के लिए किस प्रकार का उपयोग करते हैं? तो हिप्सोमीटर समुद्र तल से ऊंचाई मापने के लिए। हाइड्रोमीटर तो बता दिए, आर्द्रता को या हाइग्रोमीटर को कहते हैं, फैदोमीटर से गहराई मापा जाता है। पानी के अंदर की वस्तु को पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? लेजर का, रडार का, क्यूबा का या सोनार का। आपको पता है कि सोनार एक यंत्र होता है, सोनार जो एक यंत्र होता है जो कि समुद्र के अंदर के वस्तु को पता लगाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। अगला, जहाज में क्या मापने के लिए इकोलोकेशंस का प्रयोग किया जाता है? इकोलोकेशंस जो होता है किसको मापने के लिए? प्रकाश की गहराई को, मछली की सघनता को, पानी की गहराई को या समुद्री वनस्पति की सघनता को। इकोलोकेशंस का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? प्रकाश की गहराई के लिए। तो मेरे भाई समुद्र के जहाज है तो उसमें प्रकाश की कोई बातें नहीं है। मछली की सघनता के लिए, मछली की सघनता से उसको क्या मतलब है? समुद्री वनस्पति को या पानी की गहराई को। तो जो हम इकोलोकेशंस का प्रयोग करता है, जो समुद्री जहाज होता है, इकोलोकेशंस का प्रयोग होता है ताकि पानी की गहराई को मापा जा सके और ताकि जहाज अच्छे से चल सके। तो पानी की गहराई को मापने के लिए हम इकोलोकेशंस का प्रयोग करते हैं, न कि मछली या प्रकाश की इत्यादि इत्यादि का। अगला, दूध के घनत्व को निर्धारित करने के लिए कौन सा उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो बता दिए हैं कि बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए, थर्मोमीटर से तापमान को और हाइड्रोमीटर से अपेक्षित घनत्व को मापने के लिए, जबकि लैक्टोमीटर से दूध के घनत्व को मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। अगला, ऑटोमोबाइल में यात्रा के दूरी को मापने के लिए निम्न में से किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? अब यह दूरी को माप रहा है ऑटोमोबाइल में, मतलब कि जो आप जो ऑटो चलते हैं, ऑटो से चलते हैं तो दूरी को मापने के लिए किस प्रकार के स्पीडोमीटर से तो उसकी गति मापी जाती है, ठीक है। टोकोमीटर से क्या मापते हैं? तो चक्का के आवर्तित, यानी चक्का कितना मीटर, यानी कि जो प्रति सेकेंड चक्का कितना घूम रहा है, जिसे आरपीएम कहते हैं, यानी चक्का के चक्रण को, यानी चक्का जो है कितना घूर्णन को, चक्का के घूर्णन को मापते हैं। किसको? टोकोमीटर, सॉरी चक्का के, तो उसको क्या कहते हैं? उसको तो हम स्ट्रोबोस्कोप में कहते हैं, सॉरी। टोकोमीटर से बताइएगा क्या होगा। ओडोमीटर से तो आपको पता है कि ओडोमीटर से हम क्या करते हैं कि पहिए द्वारा तय की गई दूरी को हम ओडोमीटर से मापते हैं, पहिए के दिए गए ओडोमीटर से।
चलिए, ओडोमीटर और टोकोमीटर वायुयान की गति को पता लगाने के लिए, सॉरी, जो टोकोमीटर होता है वायुयान की गति को पता लगाने के लिए करते हैं, वायुयान की जो गति को पता लगाने। आज जो व्हील चक्रण था ना वो स्ट्रोबोस्कोप था, वो गलती से बोल दिए हैं, स्ट्रोबोस्कोप था, ठीक है। ये सारे के सारे आपके होते हैं। पोडोमीटर कोई बात नहीं होता, स्पीडोमीटर हो गया गति को मापने के लिए, टोकोमीटर से जो वायुयान की गति को मापने के लिए हम टोकोमीटर का प्रयोग करते हैं। अगला, किसी वोल्ट मीटर का उपयोग किया जाता है, वोल्ट मीटर का उपयोग किसको मापने के लिए, वायु के प्रतिरोध को, चुंबकीय प्रेरण को, विभवांतर को या विद्युत धारा। विद्युत धारा को तो एमीटर से, विभवांतर को मापने के लिए हम वोल्ट मीटर का प्रयोग करते हैं। अगला, गैल्वेनोमीटर का उपयोग किया जाता है प्रकाश दिशा को पता लगाने के लिए, चुंबकीय प्रेरण की दिशा को पता लगाने के लिए, ध्वनि दिशा को पता लगाने या धारा के दिशा को पता लगाने के लिए। गैल्वेनोमीटर पहले तो यह धारा का चीज़ है तो प्रकाश तो होगा नहीं, प्रकाश मार देंगे। ध्वनि भी नहीं होगा क्योंकि यह गैल्वेनोमीटर आपका धारा चैप्टर से है तो ध्वनि काम खत्म, प्रकाश काम खत्म। अब चुंबकीय प्रेरण की दिशा पता लगाने के लिए या धारा के दिशा को पता लगाने के लिए, तो आपको पता ही है कि गैल्वेनोमीटर से हम क्या करते हैं, तो जो विद्युत परिपथ में, जो विद्युत परिपथ होता है, जो विद्युत परिपथ होता है उसमें हम धारा को पता लगा सकें कि धारा कितना बह रहा है, अति निम्न धारा को पता लगाने के लिए या उसमें प्रवाहित धारा को पता लगाने के लिए। वह उपकरण जिसका उपयोग मोटर गाड़ी में दूरी मापने के लिए किया जाता है, मोटर गाड़ी में दूरी मापने के लिए बताइए। तो अभी बताए हैं कि दूरी मापने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, तो ओडोमीटर का दूरी मापने के लिए, टोकोमीटर से वायुयान की गति को पता लगाने के लिए, वायुयान की गति को स्पीडोमीटर से या जो गति होता है तत्क्षणिक चाल को, तत्क्षणिक चाल को मापने के लिए इसको टोकोमीटर से वायुयान की गति। और एक्सेलरेटर क्या होता है, तो एक्सेलरेटर ना जब दबाते हैं एक्सेलरेटर, त्वरण को मापने के लिए जो होता है एक्सीलरोमीटर, जो आपके त्वरण होता है, क्या होता है एक्सीलरोमीटर से क्या करते हैं, तो त्वरण मापने के लिए, किसको मापने के लिए, तो त्वरण को मापने के लिए, तो त्वरण को मापने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, एक्सेलरोमीटर का। ओडोमीटर से तो पता ही हो गया, ओडोमीटर से आप वाहन की दूरी मापने के लिए, टेकोमीटर से वायुयान या नाव की जो गति होती है, वायुयान या नाव की गति को मापने के लिए टोकोमीटर से, और स्पीडोमीटर से तो तत्क्षणिक चाल मापने के लिए, मतलब कि प्रति सेकंड उसका चाल क्या है उसके मापने के लिए करते हैं। अगला, वाहन की गति जानने में मदद कौन करता है, मतलब कि वाहन कितनी गति से चल रहा है इसको जानने के लिए किस प्रकार का उपयोग करते हैं। तो अभी बताएं कि जो स्पीडोमीटर होता है वाहन की जो तत्क्षणिक चाल होती है उसकी गति को बताने के लिए कि कितना गति से चल रहा है उसके लिए हम स्पीडोमीटर का प्रयोग करते हैं। लैक्टोमीटर से दूध का, वोल्टमीटर से विभवांतर का, ठीक ना। और वोल्ट मीटर है और एक वेल्टोमीटर इत्यादि इत्यादि है। आगे इकोलोकेशन एक प्रकार का क्या है? कंपन है, रडार है, आवृत्ति है या सोनार है। इकोलोकेशंस का एक प्रकार कौन होता है? माने इकोलोकेशंस के एक प्रकार है। इकोलोकेशंस के कौन सा प्रकार? कंपन इकोलोकेशंस का प्रकार है, रडार है, सोनार है, आवृत्ति है या सोनार है। तो जो हम उपकरण का प्रयोग करते हैं, जो हम उपकरण का सोनार का जो प्रयोग करते हैं, सोनार इकोलोकेशंस का ही एक उपयोग है। तो सोनार इकोलोकेशन पर ही कार्य करता है, तो सोनार हो जाएगा। अगला, विभवांतर को मापने के लिए तो सबको पता हो गया, विभवांतर को मापने के लिए विभव मापी वोल्ट मीटर या एमीटर या गैल्वेनोमीटर, ठीक है। तो आपको बताना है विभवांतर को मापने के लिए किसका, तो या तो एमीटर विद्युत धारा को, गैल्वेनोमीटर किसी विद्युत परिपथ में धारा के प्रवाह को दिशा को बताने के लिए, और वोल्ट मीटर या विभव मापी। तो आपको पता है कि विभवांतर को मापने के लिए हम वोल्ट मीटर का प्रयोग करते हैं। विभव मापी आपका विभवांतर भी मापता है, उसके साथ धारा को और प्रतिरोध को भी कुछ मात्रा में माप सकता है। आमीटर का संबंध विद्युत धारा से है, आमीटर का संबंध विद्युत धारा से है, तो ओम मीटर का संबंध किससे है? मतलब विद्युत धारा को मापने के लिए आमीटर का, तो ओम मीटर किसका प्रयोग करते हैं? दाब को मापने के लिए, दाब का की गति का, वोल्टेज का या प्रतिरोध का। तो आपको पता है कि जो ओम मीटर होता है वह प्रतिरोध को मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। किसका प्रयोग हवा के शक्ति और वेग को मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो इलेक्ट्रोमीटर तो आप ऐसे ही जानते हैं, दूध से, थर्मोमीटर तापमान से, स्पीडोमीटर तत्क्षणिक चाल को, जबकि एनीमोमीटर हवा और शक्ति के वेग को, हवा और शक्ति को वेग को मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। मोटर गाड़ी का ओडोमीटर से आप क्या मापते हैं? तो मोटर गाड़ी के ओडोमीटर से आप उसकी दूरी को मापते हैं, उसकी दूरी को चाल से, स्पीडोमीटर से मापते हैं। अगला, ये सारे के सारे क्या थे आज आपके लास्ट क्वेश्चंस थे, तो इस सेशंस का लास्ट क्वेश्चंस था। तो अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप लोग लाइक भी कर देंगे और शेयर एंड सब्सक्राइब भी कर लेंगे। तो जो पहली बार होंगे इस वीडियो को आप लोग लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।